जो लोग ये कहते हैं ना कि मेरी क्रीम में रेड कलर प्रॉपर नहीं आ पाता, उनके लिए आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है, क्योंकि आज मैं बहुत ही डार्क रेड कलर की क्रीम को बनाना आपको सिखाऊँगी। साथ ही फरेरो रोशर, चॉकलेट्स और ओरियो बिस्किट को गोल्डन कलर का करके उसके ऊपर डेकोरेशन भी करूँगी। और आज के केक का जो फ्लेवर है वो है फ्रेंड्स Red Velvet, और इसमें हम cheesefrosting भी यूज करेंगे। और ये केक तो फ्रेंड्स 800 से 900 ग्राम का बनेगा, बट मेजरमेंट हम आधा केजी का लेकर चलेंगे। क्यों लेकर के चलेंगे, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो यहाँ पर ना मैं गुडरिच कंपनी का प्रीमिक्स यूज करके इसे बनाऊंगी, बट अगर आप मैदे से या फ्रॉम स्क्रैच बनाना चाहते हैं तो उसकी रेसिपी मैंने शेयर कर दी है, link आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेक कर सकते हैं। जब ये केक तैयार हो जाएगा ना फ्रेंड्स, तब आप खुद कह उठेंगे कि वाकई में बहुत शानदार बना है, दिखने में भी काफी एक्सपेंसिव लगेगा और बनाने में rate में भी है भी एक्सपेंसिव। तो मैं तो आधा केजी के हिसाब से ही प्रीमिक्स ले रही हूँ, क्योंकि जिस Customer ने दिया है उन्होंने बोला वेट की कोई चिंता नहीं है, आप सब चीज लगा दीजिएगा और जितने का भी बने मुझे पेमेंट बता दीजिएगा। तो मैंने तो यहाँ पर 180 ग्राम लिया है ये गुडरिच कंपनी का जो प्रीमियम प्रीमिक्स आता है Red Velvet का, क्योंकि इसका टेस्ट मुझे बहुत पसंद आता है और आप भी इसे ट्राई करके देखिएगा, ये ऑनलाइन भी मिलता है, मैं तो इसे लोकल शॉप से ही लेती हूँ। और इसमें ना फ्रेंड्स केवल एक टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला और पानी डाल करके स्मूथ सा बैटर बनाया है। अब आज का जो केक है ना फ्रेंड्स वो थोड़ा सा टॉल में है, तो मैं ये पाँच इंची का बर्तन यूज कर रही हूँ और इसमें लगाऊंगी मैं ऑडी का ये इको बेक baking paper, और इसकी मदद से केक आराम से हमारा डीमोल्ड हो जाएगा। बटर ऑयल लगाने की भी जरूरत नहीं होगी और ये रीयूजेबल है एंड साथ ही इको फ्रेंडली भी है। तो इतने सारे बेनिफिट्स हैं फ्रेंड्स इसके, और बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि इसे कैसे परचेज करना है, तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका online purchase link है, फटाफट उसे क्लिक कीजिए और इसे घर ले आइए। यहाँ सारा बैटर देखिए मैंने बर्तन में डाल दिया है और इसको अब हम बेक करेंगे अपने ओटीजी में। तो यहाँ पर ओटीजी को मैंने कर लिया है प्रीहीट 180 डिग्री पर। मिडल रैक में इस बर्तन को मैं रखूंगी, टेम्परेचर 180 डिग्री, लोअर रॉड्स को ऑन करके लगभग 25 मिनट्स के लिए। और फ्रेंड्स अगर आपके ओटीजी में ये फैसिलिटी ना हो कि नीचे की रॉड्स ऑन नहीं होती, तो जो भी फैसिलिटी हो उस हिसाब से आप अपने केक की baking कीजिएगा। और यहाँ पर लगभग 25 मिनट के अंदर मेरा केक जो है बेक हो गया है और इससे ज़्यादा बेक करूंगी ना तो इसमें ब्राउन कलर आ जाएगा जो मुझे नहीं चाहिए। तो फ्रेंड्स पिछले कुछ वीडियोस में मैं आपको बता रही हूँ कि ये सारे केक्स जिस दिन मैंने बनाए थे ना उस दिन सारे केक का एक साथ ऑर्डर आया था। तो ये सभी के जब स्पॉन्जेस बन गए थे ना तो मैंने एक क्लिप छोटी सी शूट कर ली और बाकी के दो वीडियोस जो हैं कप केक का, जायंट कप केक का और पाइनएप्पल फ्लेवर जो एनिवर्सरी या वैलेंटाइंस डे पर आप बना सकते हैं, उनके वीडियो तो मैं शेयर कर ही चुकी हूँ। और आज अपना ये थर्ड Red Velvet cake को शेयर कर रही हूँ। तो मैंने क्या किया है, टॉप लेयर रिमूव कर दी है, थोड़ी सी वो ऑयली और चिकनी होती है। ये मार्केट के प्रीमिक्स में जब भी आप बनाएंगे ना फ्रेंड्स ये सभी के साथ होता है, तो ऐसा कोई नई चीज नहीं है कि ये ऑयली स्टिकी लेयर हो रही है, आप उसे कट करके रिमूव कर दें। नीचे का केक स्पॉन्ज अच्छा होता है। अब मैंने चाकू से इसके दो कट्स मार करके ना इसकी तीन लेयर पतली पतली कट कर ली। आप धागे से भी कर सकते हैं, बट मैंने चाकू से कर लिया है। चलिए केक की लेयर्स रेडी हो गई, अब तैयार करते हैं इसकी cheesefrosting. तो देखिए फ्रेंड्स Red Velvet cake की जो cheesefrosting होती है उसके कई सारे मेथड मैंने अपने चैनल पर शेयर किए हैं, जैसे कि अमूल स्प्रेड को यूज करके आप बना सकते हैं, पनीर से बना सकते हैं, दूध को फाड़ करके उसके छेने से बना सकते हैं, बट मुझे ये इंस्टेंट बनाना है तो मैं ये अमूल का चीज़ स्प्रेड यूज़ कर रही हूँ और ये बहुत टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। आप सोच सकते हैं ये तीसरा केक है मेरा इसी चीज़ स्प्रेड को यूज़ करते हुए, तो टेस्ट अच्छा आ रहा है तभी Customer भी मांग रहा है और मैं दे रही हूँ। तो मैंने दो टेबल स्पून ली है चीज़ स्प्रेड, दो ही टेबल स्पून लिया है पिसी हुई चीनी का पाउडर और अब इसे बीटर से ना थोड़ा सा हम मिक्स कर लेंगे, मतलब विप करेंगे सो that ये अच्छे से पेस्ट के फॉर्म में रेडी हो जाए। तो यहाँ लगभग एक से दो मिनट तक मैंने इसे चलाया है और ये देखिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी इसकी रेडी हुई है। चलिए ये हमारा मटेरियल रेडी हो गया, इसे रखते हैं साइड में। और फ्रेंड्स उस दिन बहुत सारे केक थे ना, तो मैं केक की क्रीम एक साथ ही मैंने विप कर ली थी और यहाँ पर जब इस केक का नंबर आया तो थोड़ी बची थी, तो जितनी बची थी उसी के अंदर मैंने ये चीज़ और चीनी का जो मिक्सचर हमने बनाया वो डाल दिया और अच्छे से कर लिया मिक्स। ये क्रीम कम है फ्रेंड्स, जो आज केक बना रहे हैं उसके लिए 250 फिफ्टी क्रीम को विप करना होगा, बट ये शायद डेढ़ सौ एम क्रीम ही होगी। तो मैंने इसके अंदर चीज़ स्प्रेड मिला दिया है और फिर सोचा कि थोड़ी क्रीम और विप करके इसके अंदर मिक्स कर लूंगी। तो क्रीम मेरी रेडी हो गई है और इसको मैंने एक सेपरेट बाउल में निकाल लिया है। और अब इस बाउल के अंदर मैं थोड़ी लगभग 100 ml क्रीम और विप करूंगी, क्योंकि 150 ml क्रीम ही मैंने विप की थी और आधा केजी के लिए 250 ml क्रीम चाहिए होती है। और अब इस तैयार क्रीम में से थोड़ी सी तो मैं अपनी cheesefrosting वाली क्रीम में मिक्स कर दूंगी और थोड़ी मैं अलग रखूंगी डेकोरेशन करने के लिए, क्योंकि आज मुझे रोज फ्लावर भी बनाने हैं और उसमें क्रीम का टेक्सचर एकदम स्टिफ पीक वाला होना चाहिए। चलिए अब एक एक करके केक की असेंबलिंग करते हैं। तो यहाँ बोर्ड पर मैंने थोड़ी सी पहले क्रीम लगाई है, फिर रखा है लेयर एक को और चीनी और पानी के मिक्सचर से कर रही हूँ मैं मॉइस्ट। और अब जो हमने cheesefrosting रेडी किया है ना, उसको हम अच्छे से इस पर स्प्रेड करेंगे। और चीज स्प्रेड डालने की वजह से ना क्रीम का टेक्सचर आप देख सकते हैं हल्का सा सॉफ्ट हो जाता है, बट कोई बात नहीं, लेयरिंग के अंदर ही अच्छा लगेगा, केक मॉइस्ट भी लगेगा, सॉफ्ट लगेगा। तो जितनी आपको लगानी हो आप आराम से लगाइए। और Red velvet cake के अंदर फ्रेंड्स कोई क्रश वगैरह यूज हम नहीं करते जनरली, क्योंकि फिर Red Velvet का जो केक का फ्लेवर है वो चला जाता है। लेकिन फ्लेवर अच्छे से आए, वेलवेटी लगे, उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आपके पास तीन चार ऑप्शन है। या तो आप व्हाइट चॉकलेट कंपाउंड को ग्रेट करके इस तरीके से डाल दें, या फिर व्हाइट कलर के जो चोको चिप्स आते हैं व्हाइट चॉकलेट कंपाउंड के वो डाल दें, मिल्की बार जो चॉकलेट मार्केट में आती है वो डाल सकते हैं। मतलब ये सारी चीजें अगर आप यूज करेंगे तो आपका केक और भी ज्यादा टेस्टी बनेगा। और अब सेम वही प्रोसेस करके ना मैं तीनों लेयर्स को यहाँ अरेंज कर रही हूँ और cheesefrosting से ही हमें इसकी पूरी क्रम कोटिंग करनी है। और यहाँ ना साइड साइड की भी मैं करती जा रही हूँ सो that काम जल्दी जल्दी हो जाए और केक की थोड़ी सी हाइट भी आ जाए, क्योंकि मुझे जो आज की डेकोरेशन करनी है उसमें हल्की सी हाइट भी मुझे चाहिए, तो बस उसी को ध्यान में रख करके ये काम कर रही हूँ। तो यहाँ पर दो लेयर्स तो सेट हो गई हैं और ये रख दी है मैंने लास्ट वाली जो नीचे की बेस लेयर होती है उसको, ताकि ऊपर थोड़ी सी सिमेट्री बनी रहे, प्लेन सरफेस रहे। और अब जितनी चीज स्प्रेड बची थी ना, cheesefrosting बची थी ना, वो सारी मैंने इसके ऊपर लगा दी है और करेंगे हम इसकी फाइनल क्रम कोटिंग। और फ्रेंड्स ये थोड़ी सी सॉफ्ट पीक वाली क्रीम होती है, तो इस केक को हम क्रम कोटिंग करने के बाद ना फ्रिज में जरूर रखना है दस मिनट के लिए लगभग, ताकि ये सेट हो जाए। अब बात करते हैं फ्रेंड आज हम कौन सी डेकोरेशन करने वाले हैं। तो देखिए मेरे Customer ने मुझे एक Photo दी थी और मुझे उसी हिसाब से डेकोरेशन करनी है। तो उसमें केक भी रेड है, डेकोरेशन भी रेड ही कलर की है और उन्होंने स्ट्रिक्टली बोला था कि मुझे ऐसा ही केक चाहिए, थोड़ा बहुत चेंजेस आप कर लीजिएगा बट डिजाइन बेसिक यही होनी चाहिए। तो जो बची हुई क्रीम थी ना उसमें मैंने शेफ मास्टर का डाला है रेड जेल कलर, लगभग चार से पांच ड्रॉप डाली है और उसमें जाके ये वाला शेड मुझे मिला है। हालाँकि मुझे और डार्क शेड चाहिए, बट आज मैं एक ट्रिक यूज करूँगी उसको डार्क करने की। तो जिन लोगों का कलर रेड डार्क नहीं हो पाता ना, वो लोग भी इसे ध्यान से देखेगा, क्योंकि कई बार Customer की जो डेकोरेशन होती है ना, कभी-कभी वो Photo जो देते हैं उसमें रेड डार्क कलर होता है, बट हम बहुत ज्यादा रेड कलर अगर डालेंगे तो क्रीम पतली हो जाएगी या फिर केक की जो क्रीम होती है वो कड़वा टेक्सचर भी देने लग जाती है। तो वो सब ना हो, इसीलिए आप ये ट्रिक फॉलो जरूर कीजिए। तो यहाँ पर देखिए अंदर तो क्रीम हमारी चीज स्प्रेड वाली है जो व्हाइट कलर की है, बट बाहर की एक लेयर मैंने रेड कलर की कोटिंग कर दी है अपने Customer की डिमांड को ध्यान में रखते हुए। तो अगर आप होम बेकर हैं तो आप समझते होंगे कभी-कभी जो Customer देता है ना उसको हमें वैसे ही बना के देना होता है। हालाँकि मैंने उन्हें बताया भी कि ये रेड कलर बहुत है इसके अंदर और Red velvet cake भी है, तो उन्होंने बोला नहीं मुझे ऐसा ही चाहिए। तो फिर उससे ज़्यादा हमें नहीं उनसे आर्ग्यूमेंट करनी चाहिए, उनकी जैसी पसंद है हमें उन्हें बना कर देना चाहिए। तो बस अब देखिए स्क्रैपर से मैं अच्छे से फिनिशिंग कर रही हूँ और इसकी भी फिनिशिंग करने के बाद मैं पाँच मिनट इसे फ्रिज में जरूर रखूंगी सो that हमारा जो केक है वो अच्छे से सेट हो जाए। अब आती है बारी फ्रेंड्स इसको डार्क रेड कलर करने की। तो मैंने क्या आइडिया लगाया, जो मेरे पास फूड स्प्रे होता है ना रेड कलर का, जो एडिबल हम फ्लावर वगैरह पे भी डालते हैं, उससे मैंने किया स्प्रे करना स्टार्ट। बट यहाँ पर ना एक गड़बड़ हो रही थी, पैचेस में केक जो है वो रेड हो रहा था। फिर मैंने क्या किया, जो मेरा पंप है ना जिसमें मैं सिल्वर और गोल्डन लस्टर डस्ट को स्प्रे करती हूँ, उसके अंदर इसे भरा और फिर पंप करना शुरू किया। तो यहाँ पर भी काम तो हो रहा था बट उस हिसाब से नहीं हो रहा था कि ये एकदम प्लेन मुझे रेड मिल जाए। तो बहुत मेहनत करी, अच्छे से स्प्रेड किया, बट जो रेड कलर आ रहा था वो आ रहा था लेकिन पैचेस में आ रहा था, मतलब कहीं कहीं पर केक जो है नीचे से दिख रहा था, तो मतलब बात नहीं बन रही थी। ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने स्प्रे किया बट पैचेस अभी भी दिख रहे होंगे आपको, देखिए मैंने सर्कल करके आपको दिखाया है, बट काम बन नहीं रहा था, डेकोरेशन अच्छी नहीं लगती। तो मैंने क्या किया, एक लिया स्क्रैपर, हल्का सा गीला करके और फिर केक के चारों तरफ इसे स्प्रेड करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि रेड तो ये हुआ नहीं और अब जो ये इतना सारा फूड स्प्रे लगा दिया है इसको हटाना भी होगा, अदरवाइज मैं कुछ और भी जो करने वाली हूँ उस पर और ये बहुत सारा कुछ हो जाएगा। तो धीरे धीरे स्क्रैपर से मैंने ये सारा पाउडर जो है रिमूव कर दिया। फिर मैंने आइडिया लगाया, एमल्शन लिया रेड वाला, जो रेड रोज वाला आता है वो, और स्क्रैपर पे इस तरीके से लगा लिया और फिर इसको मैंने शेडिंग करना स्टार्ट कर दिया। एक्चुअली मैं यहाँ ट्राई कर रही थी कि मुझे डार्क रेड कैसे मिलेगा, तो फूड स्प्रे करने का नतीजा तो आपने देख लिया, अगर आपसे ठीक से हो पाता है तो आप करके देखिएगा। मुझे वो पैचेस में लग रहा था इसलिए मैंने उसे रिमूव किया। अब जो ये एमल्शन डाल करके मैं इस पर कोटिंग कर रही हूँ ना, इससे रिजल्ट मुझे थोड़े बहुत ठीक लग रहे थे और मेरा काम चल जाएगा। तो बस इसी को ध्यान में रख करके मैंने अच्छे से इसको स्क्रैप कर दिया और पूरे केक को थोड़ा सा मैंने एमल्शन से ही कवर कर लिया। तो पहले से हल्की सी डार्क शेड हो गई है। फिर मैंने सोचा अब इससे ज़्यादा डार्क रेड नहीं करूंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा कलर होने से भी केक की डेकोरेशन में ये दिक्कत देगा, खाने में भी शायद टेस्ट गड़बड़ हो जाए। अभी तो मैंने एमल्शन लगाया है बट और कुछ लगा दिया ना तो अति हर चीज़ की खराब होती है, वही सोच करके मैंने इसे रोक दिया। फिर लिया मैंने स्क्रैपर और ऊपर की तरफ जिगजैग वाला ये पैटर्न बना लिया क्योंकि मुझे डिजाइनिंग में कुछ ऐसा ही बनाना था। ये देखिए तो ये हो गया है रेडी। अब फ्रेंड्स डेकोरेशन के हिसाब से मुझे केक के आधे पार्ट पर गोल्डन ड्रिप्स डालनी थी। तो इसके लिए भी आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप ये मार्केट में जो गोल्डन ड्रिप्स के नाम से बॉटल आती है ना, ये ला सकते हैं। ये मैंने मार्केट से ली थी वन एट्टी रुपीज की और इसे आप खा भी सकते हैं, ये एडिबल होती है, इसमें फ्लेवर भी होता है। और नहीं तो जो गोल्डन लस्टर डस्ट आती है उसमें ऑयल या इवापोरेक्स डाल करके आप मिक्स कर लीजिएगा और पाइपिंग बैग में भर करके उससे ड्रिप्स बना सकते हैं। तो दोनों ही मेथड आपके पास है, जो भी आपको सही लगे, कन्वीनियंट लगे वो बना सकते हैं। मेरे पास ये रेडी रखा था और कम टाइम था और मैं इसे अपने बहुत सारे केक्स में यूज कर चुकी हूँ, तो मुझे इस पर पूरा भरोसा है। तो देखिए लगभग आधे से थोड़े कम को ही मैंने कवर कर लिया है। अब फ्रेंड्स बनाने हैं इस पर रेड कलर के रोजेस चार। तो मैंने सेम वही क्रीम ली है, लिया है आर इलेवन नोजल और यहाँ पर फ्लावर नील के ऊपर पहले मैंने बनाया है बेस और एक छोटी सी कॉनिकल ट्रायंगल जैसी बट बनाई है और अब उसके आसपास थोड़ा अंदर की तरफ लेते हुए पेटल्स बना रही हूँ मैं और ये पेटल्स थोड़ी बंद बनाएंगे और धीरे धीरे पेटल्स को खोलते जाएंगे, मतलब नोजल का जो पतला वाला एंड है ना उसको बाहर की तरफ बेंड कर देंगे तो आपका बहुत ही प्यारा सा ये खिला खिला सा रोज बन जाएगा। और ये देखिए मैंने कितने आराम से आपको सिखा दिया, आप जरूर ट्राई करके देखिएगा। और अभी वैलेंटाइंस डे आ रहा है ना, केक्स वगैरह में खूब सारे रोजेस बनाइएगा रेड कलर के। और इसको और डार्क रेड अगर करना हो ना और शाइनिंग भी दिलानी हो तो ये जो मेटेलिक रेड स्प्रे आता है फ्रेंड्स वो ट्राई करके देखिएगा। ये टू फिफ्टी रुपीज का आपको मिलेगा और इसमें ना ग्लिटर होता है, पता नहीं आपको वीडियो में दिख रहा हो कि नहीं, बट बहुत ही प्यारी सी एक शाइन आ जाएगी और जो आपको डार्क रेड कलर का फ्लावर चाहिए हो वो आपका काम हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, मैं फिर से दोहरा देती हूँ। रेड कलर कोई भी ब्रांड का ला करके अपनी क्रीम में डालिए, फ्लावर बनाइए, डेकोरेशन कीजिए और इस तरीके का कोई भी फूड स्प्रे जो आता है, खासतौर के ये मेटालिक स्प्रे, वो कर दीजिए। तो देखिए कितना प्यारा रेड रोज बन गया है और मुझे ऐसे चार रोजेस बनाने हैं। तो सेम वैसे ही पहले थोड़ी सी क्रीम रख देंगे, बेस बनाएंगे, छोटी छोटी पत्तियां बना करके फ्लावर को स्टार्ट करेंगे और धीरे धीरे पत्तियों को ना बाहर की तरफ बेंड करता हुआ बनाएंगे। तो ये सारा बेंड है ना जो वो नोजल के मूवमेंट पर डिपेंड करता है। अगर आप नोजल को थोड़ा सा अंदर की तरफ करके पकड़ेंगे तो पत्तियां अंदर बनेंगी और नोजल को थोड़ा सा बाहर की तरफ बेंड कर देंगे तो पत्तियां खुली हुई बनेंगी। और इस पर भी देखिए मैंने ये मेटालिक स्प्रे कर दिया है और आप आसपास देख रहे होंगे थोड़ा सा ग्लिटर निकलता हुआ, वही इससे शाइन आती है इसमें। और यहाँ पर एक और फ्लावर रख देंगे हम सीजर की मदद से, ये देखिए तो कोई कह ही नहीं सकता ये हमारे क्रीम के फ्लावर हैं, बिल्कुल लग रहा है जैसे ओरिजिनल फ्लावर हमने रखे हैं। और ऐसे ही मैंने एक और फ्लावर बना लिया, तो बिल्कुल सेम ही फ्लावर मैं अभी यहाँ पे भी बनाऊंगी क्योंकि सारे फ्लावर्स मेरे एक जैसे दिखने चाहिए। और ये एक ही नोजल से ना फ्रेंड्स आप कई तरीके के रोजेस बना सकते हैं, बस सारे मूवमेंट नोजल के डिपेंड करते हैं। तो अगर आप बोलेंगे ना तो एक डिटेल वीडियो इसका आपको बना के दिखाऊंगी कि कैसे एक ही नोजल से आप अलग-अलग फ्लावर्स बना सकते हैं, क्योंकि सभी को अपने केक में ना फ्लावर बनाना और स्पेशली रोज बनाना काफी पसंद है। और अभी वैलेंटाइंस डे तो आ ही रहा है, सभी को ये ज़रूरत पड़ेगी तो कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर सिखाऊँगी धीरे धीरे आपको। और यहाँ एक फ्लावर मैंने रख दिया है नीचे बोर्ड पर साइड में, और अभी एक बीच में जो स्पेस बची है ना वहाँ पर रखूँगी। बट यहाँ पर आते आते ना फ्रेंड्स मेरी क्रीम हो गई है थोड़ी सी सॉफ्ट, क्योंकि जब हम लगातार पाइपिंग बैग में पकड़ के काम करते हैं और कलर भी हमने थोड़ा एक्स्ट्रा ही डाला होता है अपने कलर कॉम्बिनेशन के लिए, तो क्रीम का सॉफ्ट टेक्सचर होना नॉर्मल सी बात है और गर्मियों में तो ये खासतौर से ज़्यादा होती है। तो अभी उसका भी उपाय आपको बताऊँगी, पहले दिखा देती हूँ कि गड़बड़ हुई क्या थी। तो देखिए मेरा रोज अच्छे से बन गया है और इसके ऊपर भी मैंने कर दिया है मेटालिक स्प्रे, क्योंकि सभी फ्लावर्स पर हम कर रहे हैं और वो सारे एक जैसे दिखने चाहिए। फिर मैंने फ्लावर का बेस बनाया, क्योंकि मैं थोड़ा सा इसे किनारे पर लगा रही हूँ तो हो सकता है फिसल जाए, गोल्डन ड्रिप का मटेरियल भी है। तो जब मैंने सीजर से देखिए इसे उठाया, ये पूरा खराब हो गया क्योंकि क्रीम हो गई है सॉफ्ट पीक वाली। फिर से मैंने फ्रेंड्स एक और फ्लावर बनाया और उसको सीजर से प्लेस करने की पूरी कोशिश करी, लेकिन फिर से वही गड़बड़ हो रही थी। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है हमारी जो क्रीम है वो सॉफ्ट हो गई है। तो मैंने सारी क्रीम को रख दिया फ्रिज में थोड़ा सा टाइट होने के लिए और अपने आगे के काम में लग गई। और अभी आगे की डेकोरेशन के लिए मुझे फरेरो रोशर, डेयरी मिल्क की चॉकलेट और कुछ बिस्किट्स चाहिए थे जिनको गोल्डन करके मुझे केक पर लगाना था। लास्ट में मैं आपको वो Photo भी दिखाऊँगी जो मेरे Customer ने मुझे दी थी बनाने के लिए, बट पहले हम अपना आगे का काम कर लेते हैं। तो मैंने क्या किया है, ये जो डेयरी मिल्क की ट्वेंटी रुपीज वाली चॉकलेट आती है वो ली है और अब इनके ऊपर ना हम लस्टर डस्ट से थोड़ी सी गोल्डन शेडिंग करेंगे। तो मेरी थोड़ी ही बची है, अभी दोबारा लेनी पड़ेगी, मेरे पास रखी है। और ब्रश से ना देखिए मैं डस्ट इस चॉकलेट के ऊपर जब लगाऊँगी तो ये पूरी चॉकलेट एकदम गोल्डन कलर की हो जाएगी, ये देखिए। तो इस तरीके से फ्रेंड्स कोई भी चॉकलेट की चीज़ हो आपके पास, बिस्किट हो, आप गोल्डन लस्टर डस्ट या सिल्वर डस्ट लस्टर डस्ट जो आती है वो लगाएँगे ना तो बहुत ही प्यारा सा एक इफेक्ट आता है। तो ट्राई जरूर करके देखिएगा। और यहाँ पर देखिए मैंने चॉकलेट्स के जो पीसेस तोड़े हैं ना उन सभी पर मैं ये डस्ट लगा दूँगी और फिर बाद में जरूरत के हिसाब से इन्हें तोड़ करके मैं केक की डेकोरेशन करूँगी। तो ये चॉकलेट रेडी हो गई है हमारी। अब ये जो बिस्किट्स है ना फ्रेंड्स ओरियो के, इनको भी हम डस्ट कर लेंगे, मतलब इनके ऊपर भी लगा देंगे। तो मैंने ब्रश ना थोड़ा बड़ा वाला लिया है सो that आराम से ये डस्ट इस पर स्प्रेड हो जाए। छोटे ब्रश में बहुत मेहनत लगती है और काम जल्दी भी नहीं हो पाता। तो यहाँ पर देखिए फटाफट से मैंने इन सभी पर ये डस्ट लगा दी और हमारी सारी डेकोरेशन ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। चलिए ये सारी चीजें तो रेडी हो गई हैं और यहाँ पर मैंने देखिए चॉकलेट्स के कुछ पीसेस तोड़ भी लिए हैं सो that मैं सिंगल पीसेस या ब्लॉक्स में अगर लगाना चाहूँ तो वैसे लगा सकूँ। और अब साथ के साथ फरेरो रोशर का ये जो पैकेट है इसमें से भी चॉकलेट निकाल लेते हैं। तो मुझे दो ही इसमें से चॉकलेट्स लगानी है और ये वन फिफ्टी रुपीज़ की चार आती हैं फ्रेंड्स, काफ़ी कॉस्टली आती हैं, इसलिए केक का rate भी आज का हाई होगा। तो ये मैंने लगा दी है और बाकी के चॉकलेट्स को मैं रख लेती हूँ, किसी को नहीं दूँगी घर में खाने के लिए, क्योंकि हो सकता है अभी वैलेंटाइंस डे आ रहा है ना तो केक वगैरह में लगाने में जरूरत पड़े और लगेगी जरूरत और मंगा लूंगी। तो यहाँ पर जो क्रीम थी ना फ्रेंड्स उसको मैंने फ्रिज में रखा था, वो अब थोड़ी सी टाइट हो गई और तुरंत मैंने फटाफट से रोज बनाया इसका, क्योंकि फिर से ये पतली हो जाए और मेरा काम अटक जाए वो मैं नहीं चाहती थी। और यहाँ पर देखिए फिर से एक रोज बनाया है और ये क्रीम अब मेरी थोड़ी ही बची है तो छोटा ही रोज बनाऊँगी, बहुत ज्यादा नहीं बड़ा बन पाएगा ये। और इसको अब मैं वहीं पर प्लेस कर दूँगी जहां मुझे करना था। देखिए पहले जो काम नहीं हो पा रहा था वो बाद में हो गया क्योंकि क्रीम का टेक्सचर अब टाइट हो गया। तो अगर आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम आती है तो आप तुरंत क्रीम को फ्रिज में रख दें।
अब फ्रेंड्स जितनी भी हमने ये गोल्डन वाली गार्निशिंग तैयार की है ना चॉकलेट्स की, वो हम केक पर प्लेस करेंगे। तो एक मैंने ऊपर फरेरो रोशर चॉकलेट रखा है, एक ओरियो बिस्किट रखा है, साइड में भी एक लगाया है। कुछ यहाँ पर ये जो गोल्डन चॉकलेट्स हैं इनको लगाएंगे तोड़ करके, या जैसे भी आपको सेटिंग करनी हो आप लगा सकते हैं। मैं तो Photo देख करके ये काम कर रही हूँ और साइड में मैंने Photo भी दे दी है आपको। तो हूबहू तो वैसा नहीं, बट हाँ उससे इंस्पायर्ड होकर के मैं केक बना रही हूँ। जैसा मैं बताती हूँ, मैं बिल्कुल वैसा केक कभी नहीं ट्राई करती, ताकि कुछ और नया बन करके रिक्रिएट होकर निकले। तो यहाँ पर धीरे धीरे देखिए सभी जगह चॉकलेट लगा दी है। बाद में मैंने सोचा आगे तो मैंने बहुत कुछ लगा दिया, बट पीछे केक बहुत प्लेन हो गया है, तो वहां का इंतजाम भी करने के लिए ना मैंने कुछ किया है। बट पहले ये लास्ट ओरियो बचा है, इसको भी सेट कर ही देते हैं। ये तो फ्लावर्स के पीछे ही इसको जगह मिली है और एक चॉकलेट और बची है मेरे पास, तो ये मैं साइड में यहीं लगा देती हूँ। लीजिए सारी चॉकलेट्स हमने लगा दी है, एक बच गया था छोटू सा तो उसे पीछे लगा दिया है, सो that जहाँ फ्लावर लगा है ना वहां उसको सपोर्ट मिल जाए। और एक और अभी मेरे पास कहीं से मिल गई तो वो भी मैंने साइड में लगा दिया। तो सारी चॉकलेट्स ही मैंने लगाई हैं। और अब एक साइड में ना ड्रिप्स थोड़ी कम दिख रही थी, तो मैंने फिर से यहाँ पर देखिए थोड़ी सी ड्रिप्स और मैं एक्स्ट्रा लगा देती हूँ, क्योंकि केक में ना ऑलमोस्ट हाफ पे ड्रिप्स थी, बट मैंने कम में लगाई थी ना तो वो भी कंप्लीट कर दिया है। और अब फ्रेंड्स जो पीछे का पार्ट हमारा प्लेन दिख रहा है ना, उसको कवर करने के लिए मैंने जो छोटे वाले गोल्डन बॉल्स हैं ना वो लिए हैं और थोड़े से साइड में मैं स्प्रिंकल कर दूंगी। जहां जहां आपको लग रहा है ना प्लेन रेड पीछे के पार्ट में, वहां वहां इन्हें डाल देंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये केक हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है और देखने में कैसा लग रहा है जरूर बताइएगा। ये देखिए पूरा रेड केक है, अंदर भी रेड वेलवेट है, चार प्यारे प्यारे रोजेज हैं, गोल्डन डेकोरेशन है, मतलब मजा ही आ रहा है देखने में तो। और टेस्ट में भी यकीन मानिए बहुत टेस्टी लगा। उनका रिव्यू जब आया ना कि बहुत ही गजब का केक था मैम, cheesefrosting जो आपने बनाई थी या जो अंदर का टेस्ट था ना वो बहुत अच्छा आया। और उन्होंने जो मुझे Photo दी थी ना फ्रेंड्स, उसमें लाइट वाला एक टॉपर भी था, तो मुझे भी वो लगाना पड़ा, मेरे पास ये रखा भी था। तो देखिए इस तरीके से पूरी Customer की डिमांड को ध्यान में रख करके मैंने केक रेडी किया है और ये है उसकी फाइनल लुक। लाइट जला करके दिखाती हूँ। तो ये फ्रेंड्स जो मेरे Customer ने बनवाया था उन्होंने मुझे ऐसा ही दिया था, मैंने उन्हें बोला भी था कि ये केक ओवरवेट भी हो जाएगा, क्योंकि अगर मैं कम प्रीमिक्स लेकर के बनाऊंगी तो इसकी हाइट नहीं आएगी और हाइट कम आई तो ड्रिप्स अच्छी नहीं लगेगी। तो उन्होंने बोला कोई बात नहीं, आधा केजी से एक केजी के बीच में आप मुझे ये केक बना कर दीजिएगा और चिंता मत कीजिएगा, बस design मुझे ऐसा ही चाहिए। तो बस उनकी डिमांड को पूरा रखा और नतीजा आपके आगे है। तो फ्रेंड्स ये केक कितने ग्राम्स का रेडी हुआ अभी मैं आपको मेजरमेंट करके बताऊंगी, बट पहले इसकी प्राइसिंग बता देती हूँ। मैंने इसके लिए थे एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज, मतलब साढ़े आठ सौ रुपये में ये केक मेरा सेल हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि इसमें मैंने लगाई गोल्डन चॉकलेट्स, साथ ही मैंने रेड कलर की क्रीम से रोजेस बनाए, वन फिफ्टी रुपीज़ का टॉपर भी लगाया और रेड वेलवेट फ्लेवर का rate अलग होता है, तो इस हिसाब से जो टोटल कैलकुलेशन मेरी बैठी वो इतनी ही बैठी। और चलिए अब इसका मेजरमेंट भी कर लेते हैं। तो ये मेरा जो केक था फ्रेंड्स, मैंने मशीन ऑन कर दिया। काफ़ी लोग इसके बारे में पूछ रहे थे आपने कहाँ से ली, <laughs> तो ये मैंने ऑनलाइन नहीं, एक शॉप से लिए तो देखिए साढ़े आठ सौ ग्राम का ये केक रेडी हुआ है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मेरा ये रेड वेलवेट फ्लेवर केक बहुत ही स्पेशल डेकोरेशन के साथ तो रेडी हो गया है। अभी वैलेंटाइंस डे आ रहा है, आप इस डिज़ाइन को ट्राई कीजिएगा, मेरे मेथड को फॉलो करके देखिएगा। किसी की एनिवर्सरी का केक है तो उस पर भी ट्राई कर सकते हैं और जो रेड कलर की डार्क करने की ट्रिक मैंने बताई है ना, वो भी फॉलो करके देखिएगा, आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। और यहाँ पर जब मैं इसे पैक कर रही थी ना फ्रेंड्स तो इसका टॉपर काफ़ी लंबा था तो वो मैंने बाहर निकाल करके केक के बॉक्स के ऊपर रख करके दिया और जब देने लगी तो उन्होंने मुझे तुरंत मैसेज किया कि इस पर आप लव यू डियर ज़रूर लिख दीजिएगा तो वो निकाल के रखा और फटाफट फिर इसे मैंने डिलीवर किया। और अब मैं आपको फ्रेंड्स वो Photo दिखाती हूँ जो मेरे Customer ने मुझे भेजी थी। थोड़े बहुत चेंजेस मैंने किए हैं, जैसा कि मैं हमेशा करती हूँ। और केक पर मैक्रून थे Photo वाली में, मैंने इस पर लगाए हैं ओरियो बिस्किट। तो आई होप आज के इस वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। तो बिना देरी के इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ Instagram फेसबुक पर भी प्लीज फॉलो कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं कल फिर से कुछ नया सीखने के लिए, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।